अब जब मैंने कोरल ड्रॉ X3 शुरू कर लिया है तो मैं एक नया डॉक्यूमेंट ओपन करता हूँ। शुरू करने से पहले मैं कागज़ के माप सहित कुछ खास सेटिंग्स की जाँच करना चाहता हूँ। फ़िलहाल कागज़ का माप A4 है। अब रूलर के माप की इकाई मिलीमीटर्स में है और मुझे वही चाहिए। ज़्यादातर विजिटिंग कार्ड आयताकार होते हैं, इसलिए स्वाभाविक रूप से सबसे पहला कदम है आयत बनाना। ऐसा करने के लिए मैं रेक्टेंगल टूल इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैं चौड़ाई और लंबाई को उसके उपयुक्त आयामों में बदलता हूँ। उसके बाद अगला चरण हमारे कार्ड में टेक्स्ट सामग्री डालने का है। मैं टेक्स्ट टूल इस्तेमाल कर रहा हूँ। ध्यान से देखिए कि मैं नाम और पद टाइप कर रहा हूँ। आप इसे अपनी मर्ज़ी के अनुसार कहीं भी टाइप कर सकते हैं। मैं इसे अलाइन करता हूँ। अब टेक्स्ट के अगले हिस्से के लिए थोड़ा सजावटी फॉन्ट इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर अनेक फॉन्ट हैं, जिनमें से आप अपनी पसंद का फॉन्ट चुन सकते हैं। आप जिस व्यक्ति के लिए कार्ड डिज़ाइन कर रहे हैं, उस व्यक्ति के प्रोफ़ाइल के आधार पर आपको फॉन्ट चुनना चाहिए।
कुछ लोग गंभीर और पारंपरिक रूप पसंद करते हैं, जबकि अन्य लोगों को थोड़ी सी औपचारिकता वाला कार्ड पसंद आता है। अब मैं इस कार्ड का एक भाग डीमार्केट करना चाहता हूँ। डीमार्केटिंग लाइन ड्रॉ करने के लिए मैं बेजियर टूल इस्तेमाल करूँगा। अब यहाँ मैं पता टाइप करता हूँ। अब मैं इस टेक्स्ट में फेरबदल करना चाहता हूँ। मैं टेक्स्ट को सिलेक्ट करता हूँ और अरेंज कन्वर्ट टू कर्व्स चुनता हूँ। अब टेक्स्ट को देखिए। ये ऑप्शन एक एक अक्षर को अलग करता है। अब मैं शेप टूल सिलेक्ट करता हूँ। ये अक्षरों को एंकर पॉइंट्स देता है। इन एंकर पॉइंट्स का इस्तेमाल करके मैं अपनी पसंद का डिज़ाइन बनाने के लिए अक्षरों को खींचता हूँ। अब मैं अपनी कंपनी के लोगों की ओर बढ़ रहा हूँ। मैं इसे अपने कार्ड के बाएँ ऊपरी कोने में चाहता हूँ। मैं इलिप्स की आकृति बनाने के लिए इलिप्स टूल चुनता हूँ। देखिए कैसा लग रहा है। मैं इसमें रंग भर देता हूँ।
मैं शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस डी इस्तेमाल करके इलिप्स का डुप्लीकेट बनाता हूँ और डुप्लीकेट में भी रंग भर देता हूँ। एक और एलिप्स, मैं इसमें काला रंग भरता हूँ। मैं इसे बाकी सभी के पीछे धकेल देना चाहता हूँ। इसके लिए मैं arrange order to back of page पर आता हूँ। क्या आपको लोगो पर काला शैडो इफ़ेक्ट दिख रहा है? ये मेरे द्वारा क्रिएट किया गया तीसरा एलिप्स है। टेक्स्ट टूल इस्तेमाल करके मैं अपनी कंपनी का लोगो डालता हूँ। इसमें सफ़ेद रंग भरकर इसकी डुप्लीकेट क्रिएट करके इसमें काला रंग भर देता हूँ और उसे पीछे धकेल देता हूँ। ये सब कुछ टेक्स्ट के शैडो इफ़ेक्ट के लिए किया गया है। इस लोगो में कई ऑब्जेक्ट्स हैं। मैं उन सबको एक एंटिटी या इकाई की तरह ग्रुप कर दूँगा। अरेंज, फिर ग्रुप इस्तेमाल करके। अब यदि आप इसे मूव करना चाहते हैं तो मूव टूल का इस्तेमाल करें। अब मेरी सृजनात्मकता की बारी आती है। मैं टेक्स्ट के साथ खेल रहा हूँ। नीले रंग का इस्तेमाल करके शैडो इफ़ेक्ट देता हूँ। ये हो गया। इस डिज़ाइन को प्रिंटर के पास देने से पहले आपको कट मार्क्स ज़रूर लगा लेना चाहिए। मैं इसे बेजियर टूल इस्तेमाल करके करता हूँ।
तो प्रिंटर इसे खड़े में यहाँ से काटेगा। अब दूसरी ओर के लिए मैं कंट्रोल प्लस डी इस्तेमाल करके इस लाइन का डुप्लीकेट बनाता हूँ। मैं इसे दूसरी ओर मूव करता हूँ। अब नीचे की ओर खड़े में कट मार्क्स बनाने के लिए ऊपरी हिस्से से दो निशान सिलेक्ट करें। कंट्रोल प्लस डी दबाएँ और उसे नीचे ड्रैग कर लें। अब हॉरिजॉन्टल कट मार्क्स के लिए मैं इस लाइन का डुप्लीकेट बनाता हूँ ताकि उसे हॉरिजॉन्टल बनाया जा सके। मैं इसे शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस डी इस्तेमाल करके घुमाता हूँ। अब निचले बाएँ कोने पर हॉरिजॉन्टल कट मार्क्स, इस बार एडिट, फिर डुप्लीकेट ऑप्शन। अब हॉरिजॉन्टल कट्स को ग्रुप कर लें। डुप्लीकेट करें और उन्हें दाईं ओर ड्रैग करें। कट मार्क्स तैयार हैं। वैसे तो आप विजिटिंग कार्ड किसी भी माप का बना सकते हैं, लेकिन बयानवे बाय चौपन मिलीमीटर ये इसका सर्वमान्य आकार है।
अब आराम से बैठ जाएँ। मैं इस विजिटिंग कार्ड को रंगों और विभिन्न स्टाइल का इस्तेमाल कर और आकर्षक बनाता हूँ। आखिरकार अब मेरा काम हो गया है। अब फ़ाइल को सीडीआर फॉर्मेट में सेव करने का समय आ गया है। अब ये प्रिंटिंग को भेजने के लिए तैयार है। ज़्यादातर प्रिंटर फ़ाइल को पीडीएफ फॉर्मेट में पाना पसंद करते हैं और सभी फॉन्ट्स एवं संबंधित फाइल्स भी एक ही फोल्डर में चाहते हैं। उन सभी को एक ही फोल्डर में डालने के लिए फ़ाइल बाद में प्रिपेयर फॉर सर्विस ब्यूरो पर जाएँ। ये एक विजार्ड है जो खुलता है। Gather all files associated with document select करें। ये रहे वे फॉन्ट जो मैंने डिज़ाइन में इस्तेमाल किए हैं। अब मैं पीडीएफ बना सकता हूँ और फ़ाइल सेव करता हूँ।